आपके गार्डन में अगर आप आते हैं कि आपके प्लांट्स में फ्लावरिंग तो बहुत अच्छी तरह हो रही है लेकिन फ्रूट्स डेवलप होने से पहले जो फ्लावर्स हैं वो ड्रॉप हो जाते हैं यानि कि जो ब्लॉसम्स है वो ड्रॉप हो जाते हैं तो ये काफी disappointing हो सकता है क्योंकि बहुत ही मेनत से हम plants grow करते हैं और जब flowers या blossoms drop होते हैं तो बहुत ही अफसोस होता है जनरली जब plants stress में होते हैं तो flowers यानि की blossoms drop होते हैं तो आज के वीडियो में चलिए हम discuss करते हैं कि ऐसे कौन से stress factors हैं जिसकी वये से जो हमारे plants पे flowers हैं वो drop होते हैं तो सबसे पहले हमें यह जानना होगा कि कुछ plants में male और female flowers अलग लग होते हैं जो male flowers होते हैं वो pollen produce करते हैं और एक पर blossom होने के बाद उनका drop होना बहुत ही normal है यह बिल्कुली normal है लेकिन अगर female flowers आपके drop हो रहे हैं तो यहाँ problem है और साथ ही जो female flowers होते हैं उनके base पे एक tiny fruit होता है छोटा सा आपको फल दिखेगा जो भी female flowers होगे उनके base पे आपको फल दिखेगा दूसरी वज़े blossom drop होने की होती है lack of pollination यानि कि हमारे garden में जो natural pollinators हैं जैसे की honeybees उनकी कमी की वज़े से जो flowers हैं वो pollinate नहीं हो पाते तो इस case में हमें hand pollination करनी होती है जिन flowers में male और female parts एक साथ होते हैं उनमें आप चाहे तो ear bird, किसी paint brush या generally उनके base पे tap करके या फिर किसी vibrating toothbrush से pollination कर सकते हैं और जिन plants में male और female flowers अलग-अलग होते हैं उनमें आपको जो pollen है वो male flower से female flower में transfer करना होता है आप चाहे तो male flower तोड़के भी आप वो transfer कर सकते हैं किसी छोटे paintbrush की help से भी जो pollen है वो male flower से female flower में transfer कर सकते हैं जब आप अपने plants को पानी देते हैं तो आपको यह हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि आप पानी excess में ना दें, over watering ना करें क्योंकि अगर आप over watering करते हैं जो और आपका media है वो हमेशा over saturated रहता है, बहुती गीला रहता है तो यह भी एक stress पैदा करता है plants के लिए जिसकी वज़े से जो blossoms हैं या flowers है वो drop होते हैं और साथ ही अगर आपके जो plant है, उनके जो pot है, उनकी जो drainage है वो poor है यानि कि पानी हमेशा उसमें जमा रहता है, जल्दी से नीचे नहीं जाता तो इसकी वज़ेचे भी काफी stress create होता है और जो blossoms हैं वो आपके plants में drop हो सकते हैं इसलिए ध्यान रहे कि drainage कुछ ऐसी होनी चाहिए कि पानी जादा देरी कठा ना हो और जल्दी से नीचे चला जाए Underwatering भी plants के लिए बहुत जादा stress create करता है अगर आप जो water करते हैं अपने plants को बहुत जादा infrequently करते हैं या आप अपने मीडिया को पूरी तरह dry होने देते हैं तो ये काफी जादा stress create करता है plants के लिए plants विल्ट भी करते हैं और इसके वैसे जो आपके blossoms है यानि कि आपके flowers है वो drop हो सकते हैं अगर आपके plants को भरपूर nutrition नहीं मिल पा रहा है यानि कि आपके plants को जिन nutrients की ज़रूरत है वो उसे नहीं मिल पा रहे हैं तो ये एक बहुत बड़ा stress create करता है आपके plants के लिए तो इसलिए बहुत दूरूरी है कि आप जब भी potting mix बनाते हैं तो उसमें भरपूर मातर में organic matter और high quality compost एड़ करें और उसके बाद जब भी plant को ज़रूरत हो टाइमली आप उसको organic compost प्रवाइड करते रहें ताकि आपके plants की growth भी अच्छी हो और जो flowers हैं वो भी drop ना हो हमारे plants पे कुछ pest जैसे की trips एक वज़े हो सकते हैं flowers drop होने की इसलिए हमें हमेशा ये ध्यान रखना चाहिए कि हमारे जो plants हैं वो healthy हैं जो हमारे plants के जो पत्ते हैं उनकी back side पे खासकर हमें ज्यादा ध्यान देना चाहिए क्योंकि जो pest होते हैं वो अधिकतर वहीं पे eggs जो ह महीं छुपे मिलेंगे इसलिए हमें हमेशा अच्छी तरह चेक करना चाहिए हमारा plant healthy है किसी भी तरह का कोई pest attack नहीं है और अगर कोई pest attack है तो हमें एक organic pesticide जैसे की neem oil use कर सकते हैं environmental factors जैसे की temperature का बहुत ज्यादा high होना या बहुत ज्यादा low होना भी वज़े हो सकती है flowers drop होने की इसलिए आप हमेशा ध्यान रखें कि सही time पर सही variety लगाएं ताकि आपको plants grow करने में कोई भी दिकत ना आए तो यह थी कुछ factors जिनकी वज़े से आपके plant में flower drop हो सकते हैं आपके plant जो भी problem face कर रहे हैं अगर आप उसे सही तरीके से address करते हैं तो यह शौर है कि आपको बहुत ही अच्छा harvest मिलेगा आपके fruits बहुत ही अच्छी तरह develop होंगे तो गाइस यह थी आज की वीडियो जिसमें हमने discuss किया कि आपके plants उनमे flowers drop क्यूं होते हैं तो गाइस अगर आपके कुछ questions है तो comment section में पूछ सकते हैं प्लीज मेरे चैनल को subscribe कीजिए साथी bell icon दबाईए ताकि आप मेरी कोई भी वीडियो ना miss कर पाए